हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? बच्चों आज हम पढ़ेंगे कक्षा पाँच पर्यावरण अध्ययन यानी E V S के अंतर्गत चैप्टर नंबर नाइन डायरी kamar sidhi upar chadho, और हम आपको बताएंगे इस पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तर। लेकिन इससे पहले आइए देख लेते हैं इस पाठ की एक झलक, ताकि आपको यह पाठ अच्छे से समझ आ जाए। तो आइए आप भी देखें हमारे साथ साथ डायरी kamar sidhi upar chadho. तो बच्चों आप देख रहे हैं ना यहाँ पर, ये है आपका चैप्टर नंबर नाइन डायरी kamar sidhi upar chadho. आप इस पाठ को अपनी पाठ्य पुस्तक से भी पढ़ सकते हैं और चाहे तो यहाँ से भी पढ़ सकते हैं, लेकिन इस पाठ को एक बार अवश्य पढ़ें ताकि आपको इस पाठ में जो प्रश्नोत्तर हम आपको इस पाठ से संबंधित बता रहे हैं इनके उत्तर आपको अच्छे से समझ आ जाएं। तो आप देख रहे हैं ना यहाँ पर बच्चों, ये है आपका पाठ, पूरा पाठ हम आपको यहाँ पर दिखा रहे हैं, आप इसे अवश्य पढ़ें। इसके बाद हम आपको बताएंगे इस पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तर। तो आप इसी प्रकार लगातार जुड़े रहें हमारे साथ और देखते रहें ये वीडियो। इस प्रकार बच्चों ये पाठ में क्या कुछ कहा गया है आप इसे अच्छी प्रकार से पढ़ें, समझें, और जो हम आपको यहाँ पर इन पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तर बताएंगे उन्हें आप अपनी नोटबुक में नोट भी करेंगे ताकि आपको परीक्षा के लिए अच्छी सी तैयारी आप उनमें कर सकें और उन्हें याद भी कर सकें। तो ये है बच्चों आपका पूरा पाठ, देखा ना आपने, इस प्रकार से आपका ये था पूरा पाठ। आप इसे अवश्य पढ़ें, यहाँ से भी पढ़ सकते हैं आप और अपनी पाठ्य पुस्तक से भी इसे पढ़ सकते हैं। चलिए इसके बाद हम आपको बताते हैं इस पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तर। तो ये है बच्चों पूरा पाठ, आपने पढ़ लिया होगा। और अब इसके बाद आइए देख लेते हैं इस पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तर। तो बच्चों आप ध्यान दें, हमारा आज का पाठ है डायरी kamar sidhi upar chadho, और हम आपको बता रहे हैं इस पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तर, अभ्यास प्रश्न उत्तर। यहाँ पर देख रहे हैं ना आप, सबसे पहले यहाँ पर क्या है आप देखेंगे सतहत्तर नंबर पेज पर, यानी सतहत्तर नंबर पेज पर आप देखें, यहाँ पर आपके लिए कुछ प्रश्न इसमें बताओ के अंतर्गत। पहला प्रश्न है, क्या तुमने कभी पहाड़ देखे हैं? पहाड़ों पर चढ़े हो, कब और कहाँ? तो आप उत्तर में क्या लिखेंगे? यदि आपने देखे हैं पहाड़ और जहाँ भी देखे हैं आप वहाँ के बारे में लिख सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है, हाँ मैं गर्मियों के छुट्टियों में नैनीताल गया था, वहाँ पर बहुत सारे पहाड़ देखे। तो यदि आपने भी देखे हैं बच्चों तो आप उसके बारे में लिख सकते हैं कि आपने कहाँ देखे।
दूसरा प्रश्न है, तुम एक ही बार में पैदल कितनी दूर तक चले हो, कितना चल सकते हो? तो आप उत्तर में लिखेंगे, मैं एक बार में दो किलोमीटर एक ही बार में चला था, मैं ढाई किलोमीटर तक चल सकता हूँ। इसके बाद तीसरा प्रश्न आपके लिए, यहाँ पर देखें आप, पहाड़ पर चढ़ने के रास्ते कैसे कैसे होते होंगे, चित्र बनाओ। तो उत्तर में आप जो है उसका चित्र बना सकते हैं। देख रहे हैं ना आप यहाँ पर, ये है रास्ता पूरा, आप इसे अच्छे से बनाएं। और यहाँ पर जो साइड में है ये जो है आप हरे हरे जंगल वगैरह दिखा सकते हैं, यहाँ पर घास झाड़ियाँ दिखा सकते हैं और पहाड़ी रास्ता इस प्रकार से आप इसे अपने जो है नोटबुक में बना सकते हैं। इस प्रकार से एक चित्र बनाएंगे आप, जैसे आप यहाँ पर देख रहे हैं, यही आपका उत्तर होगा। और इसके बाद आगे प्रश्न आपके लिए यहाँ पर आप देख रहे हैं ना, बताओ। पहला प्रश्न है, ग्रुप लीडर की जिम्मेदारी जिम्मेदारियों के बारे में तुम क्या सोचते हो? उत्तर लिखेंगे, ग्रुप लीडर की जिम्मेदारी अपने ग्रुप के सारे सदस्य का ध्यान रखना है, उसे देखते रहना है कि कोई सदस्य छूट ना जाए या पीछे ना हो जाए। उसे ये भी देखना है कि कोई सदस्य बीमार ना हो जाए। जब जाते हैं ना आप पहाड़ों पर कहीं दूर शहर में बहुत सारे बच्चे इकट्ठे होके, तो उनमें क्या होता है, आपके साथ एक ग्रुप लीडर भी होते हैं, चाहे आपके टीचर हों और चाहे आपके पेरेंट्स। तो उनका ध्यान क्या, उनका कार्य क्या होता है, उन सब बच्चे जितने भी उनके साथ गए हैं पूरे ग्रुप का ध्यान रखना। इसके बाद दूसरा प्रश्न है बच्चों, अगर तुम्हें ऐसा ग्रुप लीडर चुना जाए तो तुम्हें कैसा लगेगा? उत्तर लिखेंगे, ये मेरे लिए बहुत खुशी की बात होगी। यदि आपको ग्रुप लीडर बना दिया जाए तो बच्चों आप खुश होंगे ना। और तीसरा प्रश्न है, तुम्हारी कक्षा में मॉनिटर की क्या क्या जिम्मेदारियां होती हैं? उत्तर लिखेंगे, कक्षा में मॉनिटर की कुछ जिम्मेदारियां होती हैं। जैसे आपकी कक्षा में आपने देखा होगा बच्चों, क्या जिम्मेदारी होती है मॉनिटर की, जैसे शिक्षक की अनुपस्थिति में छात्रों को अनुशासित रखना, छात्रों की बात शिक्षकों तक पहुंचाना, कक्षा में चौक डस्टर लाकर रखना, ये सब किसकी जिम्मेदारी होती है? कक्षा मॉनिटर की। इसके बाद चौथा प्रश्न है बच्चों, क्या तुम मॉनिटर बनना पसंद करोगे और क्यों? उत्तर लिखेंगे, हाँ मैं मॉनिटर बनना पसंद करूंगा, क्योंकि यह बहुत ही जिम्मेदारी का काम है, इससे आत्मविश्वास भी बढ़ता है। इसके बाद आप देखेंगे अगले पेज पर, आप जो है अपनी पाठ्यपुस्तक के अस्सी नंबर पेज, यहाँ पर देख रहे हैं ना आप, अस्सी नंबर पेज पर देखेंगे आप, अस्सी नंबर पेज पर यहाँ पर आपके लिए प्रश्न पता करो और लिखो। पहला प्रश्न है, पहाड़ों पर चढ़ने के लिए किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है? उत्तर लिखेंगे आप, पहाड़ों पर चढ़ने के लिए मोटी रस्सी, लंगर और हुक, कील लगे जूते, दस्ताने, पानी की बोतल, खाने के पैकेट, ऑक्सीजन आदि चाहिए होता है। इस प्रकार आप उत्तर लिखेंगे। और दूसरा है प्रश्न फिर आपके लिए, रस्सी के रस्सी और हुक का इस्तेमाल किस किसी और चीज़ में भी होते देखा है? अगर देखा है तो कहाँ? उत्तर लिखेंगे, रस्सी और हुके हुक का इस्तेमाल कहाँ होता है? कुएं से पानी खींचने में देखा है। देखा है ना आपने।
और इसके बाद तीसरा प्रश्न है बच्चों, पहाड़ी नदी पार करने के लिए हम और किन किन चीज़ों का इस्तेमाल कर सकते हैं? उत्तर लिखेंगे, पहाड़ी नदी पार करते समय हमें मोटी रस्सी और हुक का इस्तेमाल कर सकते हैं। यानी हम यहाँ पर जो हमें की जगह आप हम लिखें, हम मोटी रस्सी और हुक का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद अगला प्रश्न है चौथा प्रश्न यहाँ पर, पहाड़ों पर ज़्यादा शक्ति की ज़रूरत क्यों पड़ती है? उत्तर लिखेंगे, पहाड़ों पर हम गुरुत्वाकर्षण के विरुद्ध चढ़ते हैं, वहाँ की सतह भी ऊंची नीची होती है, जिससे हमें पहाड़ों पर चढ़ने के लिए काफ़ी ऊर्जा की ज़रूरत होती है। इसके बाद पांचवा प्रश्न है आपका, क्या तुमने कभी किसी से जोखिम भरे काम के बारे में सुना है? सुना है तो क्या सुना है आपने बच्चों? उत्तर लिखेंगे, हाँ, मैंने जोखिम भरे काम के बारे में अपने दोस्तों से सुना है। एक बार मेरे दोस्त ने पानी में डूबते हुए एक बच्चे को बचाया था। इस प्रकार भी आप लिख सकते हैं या फिर आप दूसरा कोई अन्य कार्य लिख सकते हैं। इसके बाद बच्चों यहाँ पर छठा प्रश्न है आपके लिए, क्या तुमने कभी कोई हिम्मत भरा काम किया है? यदि हाँ तो अपनी कक्षा में सुनाओ, उसे अपने शब्दों में लिखो। उत्तर में आप कह सकते हैं, एक बार मैं स्कूल जा रहा था, एक बच्चा गिरकर जख्मी हो गया था, मैंने उसे रिक्शे में हॉस्पिटल पहुंचा दिया। यदि आपने भी ऐसा कोई कार्य कर रखा है तो आप उसे भी लिख सकते हैं, चाहे तो आप ऐसे लिख सकते हैं। इसके बाद बच्चों आप देखेंगे अगले नंबर पेज पर, यहाँ पर इक्यासी नंबर पेज यानी इक्यासी नंबर पेज पर आप देखें, वहाँ पर कुछ प्रश्न हैं आपके लिए, बताओ। और पहला प्रश्न है, क्या तुम पेड़ पर चढ़े हो, कैसा लगा? उत्तर लिखेंगे, हाँ, मैं अपने गांव में अमरूद के पेड़ पर चढ़ा था, मैं थोड़ा डर गया लेकिन मज़ा आया, यानी कि बहुत मज़ा आया। और दूसरा प्रश्न है, पेड़ पर चढ़ते हुए तुम्हें डर लगा था या नहीं, क्या कभी गिरे भी? तो आप उत्तर में क्या लिखेंगे? आप उत्तर लिखेंगे, पेड़ पर चढ़ने में मुझे थोड़ा डर लगा लेकिन मैं कभी गिरा नहीं। और इसके बाद बच्चों अगला प्रश्न है आपके लिए, तीसरा प्रश्न, क्या तुमने कभी किसी को छोटी दीवारों पर चढ़ते देखा है? दीवार पर चढ़ने और चट्टान पर चढ़ने में तुम्हें क्या अंतर लगता है? उत्तर लिखेंगे आप, हाँ, मैंने कई बच्चों को दीवार पर चढ़ते देखा है। दीवार पर चढ़ना बहुत आसान है जबकि चट्टान पर चढ़ना बहुत मुश्किल है। और इसके बाद आप अगले पेज पर देखेंगे बयासी नंबर पेज पर यानी बयासी नंबर पेज पर देखें आप अपनी किताब के, वहाँ पर कुछ प्रश्न हैं आपके लिए। पहला प्रश्न है, क्या तुम्हारी कक्षा में कोई ऐसा बच्चा है जिसे तुम्हारी भाषा समझ नहीं आती या जिसकी भाषा तुम समझ नहीं पाते, ऐसे में तुम क्या करते हो? उत्तर लिखेंगे, हाँ, मेरी क्लास में एक बच्चा है जो तमिलनाडु का है यानी दूसरे स्टेट का है, उसे मेरी भाषा समझ नहीं आती और मैं उसकी भाषा समझ नहीं पाता। हम लोग या तो इशारों में बात करते हैं या फिर अंग्रेजी में बात करते हैं। इस प्रकार से होता है ना बच्चों, जब कोई दूसरी भाषा का, दूसरे क्षेत्र का कोई बच्चा आपके साथ पढ़ने आता है, उसकी भाषा दूसरी होती है, फिर आप उसकी भाषा नहीं समझ पाते, फिर इशारे से काम चलाना पड़ता है। इसी प्रकार दूसरा प्रश्न आपके लिए, क्या कभी तुम रास्ता भूले हो, तुमने तब क्या किया? उत्तर लिखेंगे, हाँ, मैं बहुत बार रास्ता भूल भूला हूँ, लेकिन मैं अपने पिताजी का फ़ोन नंबर कभी नहीं भूलता और फ़ोन करके उनसे मदद मांगता हूँ। तो बच्चों आप ध्यान रखें, आप भी हमेशा अपने पेरेंट्स का यानी मम्मी पापा का फ़ोन नंबर अपने पास रखें, उसे याद करें, ताकि आपको कहीं पर कोई दिक्कत होती है, कोई परेशानी होती है तो आप उनसे संपर्क कर सकते हैं। इसलिए हमेशा पापा का फ़ोन नंबर आपको भी याद होना चाहिए। इसके बाद तीसरा प्रश्न है बच्चों, खान दोनवी ने ऐसी स्थिति में जोर जोर से गीत क्यों गाया होगा? तो यहाँ पर आप लिखेंगे, उत्तर लिखेंगे, खान दोनवी ने अपने ग्रुप के सदस्यों को बुलाने के लिए जोर जोर से गीत गाया होगा। इस प्रकार आप उत्तर लिख सकते हैं। चौथा प्रश्न है, क्या डर से उबरने के लिए तुमने किसी और को कुछ खास करते हुए देखा है? क्या और कब देखा? उत्तर लिखेंगे, मेरा छोटा भाई डर से बचने के लिए अपनी आंखें बंद कर लेता है। उसके बाद पांचवा प्रश्न है बच्चों, बिना बात किए अपने दोस्तों से किताब या कुछ चीज़ मांगो। इसी तरह कक्षा में बिना बोले अपनी बात समझाने की कोशिश करो। तो उत्तर में क्या करेंगे आप? उत्तर आप स्वयं बनाएंगे। इसका कैसे बनाएंगे? क्योंकि आप किताब भी स्वयं मांगेंगे, अब कुछ चीज़ मांगेंगे तो आपको पता होगा ना कैसे मांगेंगे, और बिना बोले कैसे मांगेंगे, तो इसका उत्तर आप स्वयं से कर सकते हैं। अगला प्रश्न है बच्चों, यहाँ पर आप देखेंगे चौरासी नंबर पेज यानी कि चौरासी नंबर पेज पर देखिए आप अपनी किताब के, वहाँ पर जो है आपको मिलेगा ऐसे चर्चा करो। और पहला प्रश्न होगा वहाँ पर, पहाड़ों पर टेंट के चारों तरफ नाली क्यों खोदी गई होगी? उत्तर लिखेंगे, पहाड़ों पर टेंट के चारों ओर नाली जहरीले कीड़े और सांपों से बचने के लिए खोदी गई थी। इसके बाद दूसरा प्रश्न है, पर्वतारोहण की तरह और कौन कौन से काम हैं जिन्हें एडवेंचर कहा जाता है? उत्तर लिखेंगे आप, निम्नलिखित कामों को भी एडवेंचर कहा जा सकता है। कैसे कामों को बच्चों? जैसे पहाड़ी नदी को पार करना, हैंग ग्लाइडिंग करना, पैराशूट से कूदना और समुद्री लहरों पर सर्फ बोर्ड की सहायता से चलना। तो इस प्रकार से ये है ना सब के सब एडवेंचर हैं ये, तो आप इसे उत्तर में लिख सकते हैं। इसके बाद बच्चों आप देखेंगे अगले नंबर पेज पर पचासी नंबर पेज देखें आप अपनी पर्यावरण यानी EVS के अस्सी नंबर पेज पर देखें, वहाँ पर आपको कुछ प्रश्न मिलेंगे। पहला प्रश्न है, तुम पहाड़ पर हो, तुम्हें वह कैसा लग रहा था या कैसे लग रहा है, क्या क्या दिख रहा है, क्या क्या करने को मन कर रहा है? उत्तर लिखेंगे, पहाड़ पर चारों तरफ नीला आसमान दिख रहा है, ऐसा लग रहा है कि जैसे मैं सातवें आसमान पर हूँ। और इसके बाद अगले पेज पर देखें आप छियासी नंबर पेज यानी छियासी नंबर पेज पर देखें आप अपनी किताब के, वहाँ पर आपके लिए कुछ प्रश्न है सोचो में, जहाँ पर सोचो है वहाँ पर प्रश्न है। पहला प्रश्न है, बछेंद्री ने चोटी पर तिरंगा क्यों गाड़ा होगा? बछेंद्री पाल के बारे में आपने सुना था ना, तो यहाँ पर लिखा है कि बछेंद्री पाल जो है, बछेंद्री ने चोटी पर तिरंगा क्यों गाड़ा होगा? तो उत्तर लिखेंगे, बछेंद्री ने अपने देश के सम्मान में चोटी पर तिरंगा गाड़ा होगा।
और दूसरा प्रश्न है, झंडा कब कब फहराते हैं? तो कब फहराते हैं बच्चों? आपको तो मालूम होगा झंडा कब फहराते हैं। झंडा हम स्वतंत्रता दिवस और गणतंत्र दिवस के अवसर पर फहराते हैं। जानते हैं ना आप, इंडिपेंडेंस डे और रिपब्लिक डे जब आप मनाते हैं तो आप तब झंडा फहराते हैं ना। तो इसी प्रकार आप उत्तर में लिखेंगे स्वतंत्रता दिवस और गणतंत्र दिवस पर आप जो है झंडा फहराते हैं। तीसरा प्रश्न है, क्या तुमने किसी और देश का झंडा देखा है? कहाँ देखा बच्चों? हाँ, मैंने बहुत देशों के झंडे देखे हैं टीवी पर और किताबों में। आप देखना बच्चों, जब क्रिकेट के मैच होते हैं उस टाइम भी बहुत सारे झंडे देखने को मिलते हैं अलग अलग देशों के, तो आपने टीवी पर देखे होंगे। तो इस प्रकार आप उत्तर लिखेंगे। और चौथा प्रश्न है बच्चों आपके लिए, अब छः या आठ बच्चों के समूह में बंट जाओ, यानी कि छः छः बच्चे इकट्ठे हो जाओ या आठ आठ बच्चे अलग अलग समूह में आ जाओ, ग्रुप बनाओ। अपने अपने समूह के लिए झंडे का डिजाइन बनाओ। झंडे का यह डिजाइन तुमने क्यों चुना, और जब आप डिजाइन बना लोगे तो आपने क्यों चुना, आप उत्तर में क्या लिखेंगे। इस प्रकार से आप जो है उत्तर लिख सकते हैं बच्चों। जैसे यहाँ पर दिखाया गया है झंडे का डिजाइन, आपने ये देखा ना, इस प्रकार से आप बना सकते हैं। इसमें आप कलर भी भर सकते हैं। और इसके बाद है यहाँ पर लिखा है, इस झंडे में एक तारा है जो यह बताता है कि हमारे समूह की ख्याति तारे की रोशनी की तरह दूर दूर तक फैले। इस प्रकार से आपका जो है ये झंडा कुछ लोगों को उसका मकसद भी बताएगा, यानी उद्देश्य के बारे में भी जानकारी देगा। इसके बाद बच्चों अगला प्रश्न है, हम क्या समझें। यहाँ पर देख रहे हैं ना आप, हम क्या समझे में। और पहला प्रश्न है, लोग एडवेंचर के लिए क्यों जाते हैं? उत्तर लिखेंगे, एडवेंचर के में एक रोमांचकारी अनुभव होता है, इसलिए लोग एडवेंचर के लिए जाते हैं। आप भी जाते हैं बच्चों। चलिए दूसरा प्रश्न है, कोई दो उदाहरण लेकर समझाओ कि पहाड़ पर चढ़ना एक चुनौती भरा एडवेंचर क्यों हो सकता है। तुम पहाड़ पर चढ़ने जाते तो क्या तैयारी करते, अपने साथ साथ क्या क्या ले जाते? उत्तर में लिखेंगे आप, पहाड़ पर चढ़ना बहुत ही मुश्किल काम है, इसमें गंभीर चोट लगने या जान जाने का भी खतरा रहता है, इसलिए पहाड़ पर चढ़ना एक चुनौती भरा एडवेंचर है। पहाड़ पर चढ़ने के जाने से पहले मैं किसी प्रशिक्षण केंद्र से प्रशिक्षण लेता। पहाड़ पर जाते समय मैं मोटी रस्सी, हुक, एंकर, दस्ताने, पानी की बोतल, खाने के पैकेट, ऑक्सीजन, कुछ दवाई आदि ले जाता, क्योंकि ये सब वहाँ पर काम आएंगे बच्चों। तो इस प्रकार से आपने देखा यहाँ पर कि हमने आपको प्रश्नों के उत्तर बताए। उम्मीद है कि आपको अच्छे से समझ आए होंगे। और इसी प्रश्न के साथ बच्चों इस पाठ से संबंधित आपके प्रश्नों के उत्तर समाप्त होते हैं। आप इन्हें अपनी नोटबुक में लिखें, इन्हें याद करें, बार बार इस वीडियो को देखें ताकि आपको अच्छे से समझ आ जाए। तो आज हम क्या पढ़ रहे थे, कक्षा पाँच पर्यावरण अध्ययन यानी EVS के अंतर्गत चैप्टर नंबर नाइन डायरी, kamar sidhi upar chadho. और हमने आपको बताया इस पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तर। तो बच्चों इसी प्रकार कक्षा पाँच पर्यावरण अध्ययन यानी EVS के सारे पाठों के प्रश्न उत्तर जानने के लिए आप चैनल में हमारे साथ लगातार इसी प्रकार जुड़े रहें और देखते रहें अपने सारे सवालों के जवाब।
तो बच्चों, आज के लिए इतना काफ़ी है। आप इसी प्रकार हमारे साथ जुड़े रहें। आपका दिन शुभ हो।